अभी जो सीरीज़ मैं देख रहा हूँ, मेड नाम है उसका, और उसमें बड़ी नई चीज़ पता चली, हम लोग नहीं जानते। उसमें psychological abuse, even physical abuse और साइकोलॉजिकल अब्यूज़ के बारे में स्टोरी है ये। और वो एक बूढ़ी औरत है जो ऐसे हाउसेस रन करती है जहाँ पर अब्यूज़ होने वाली लड़कियों को शेल्टर दिया जाता है। तो उसमें वो लड़कियाँ आती हैं, दो दिन, चार दिन, दस दिन, महीने पर रहती हैं। दो तीन कमरों के घर होते हैं, फ्लैट्स हैं, उसी में रहती हैं वो लोग। आती हैं, रहती हैं, फिर वापस अपने पतियों के पास चली जाती हैं, उन्हीं लोगों के पास जो अब्यूज़ करते हैं। वो बोलती है कई बार तो दस दस बार वो जाएंगी, अब्यूज़ होकर के फिर वापस आएंगी, साल भर रहेंगी, अब्यूज़ होंगी, फिर वापस आएंगी जब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगी, फिर जाएंगी, फिर वापस आएंगी, फिर जाएंगी, फिर वापस आएंगी। बोलती खुद वो खुद बोलती मेरे को भी पांच बार ऐसा हुआ। इसको ऐसे समझिए कि एक आदमी एक रिलेशनशिप में आ, मतलब पांच बार शादी करता है, फिर डिवोर्स करता है, फिर शादी करता है, फिर डिवोर्स करता है, एक ही आदमी के साथ, तब जाकर छोड़ता है। ये इसलिए बिकॉज वो आदमी अपने आई ई एस एम को नहीं समझता। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ZENYOGA चैलेंज 2023 में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं योग की सबसे लंबी और सबसे मुश्किल स्टेप। योग का सबसे लंबा और सबसे मुश्किल स्टेप, कोई गेस कर सकता है उसका नाम क्या है? यम, नियम, आसन, प्राणायाम के बाद का नेक्स्ट स्टेप प्रत्याहार। मैं मुझे अच्छे से याद है, मैंने पतंजलि योग सूत्र पढ़ा था सेकेंड ईयर एमबीबीएस के टाइम पर, लेकिन मुझे ये याद ही नहीं कि उसमें प्रत्याहार था। लिटरली ये वर्ड मेरे मेरे को बायस में नहीं था। जो सबसे मुश्किल, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे मैजिकल, मिस्टिकल स्पेक जो पार्ट है, जिसको लोग सबसे ज़्यादा गलत समझते हैं, मिसअंडरस्टैंड करते हैं, वो है प्रत्याहार। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। अभी जैसे जैसे आप लोगों का करियर के बारे में आगे बढ़ेंगे तो इररिस्पेक्टिव आप लोग चाहें चाहे ना चाहें, you have to study AI, you have to study AI. अगर आप कहते हैं नहीं मैं, मेरा एआई से कोई ताल्लुक नहीं, फिर भी आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि जैसे यूट्यूब है, आप लोग 20 साल की उम्र में बहुत लेट यूट्यूब को में वीडियोस अपलोड करना सीख रहे हैं। हमारे पापा मम्मी कभी नहीं सीखेंगे यूट्यूब में वीडियोस अपलोड करना, उनके लिए बहुत मुश्किल है ये काम, बट है अपने आप में आसान ना। ऐसे ही एआई को यूज़ करना आसान होगा अगर आप उसको थोड़ा सा स्टडी करते हैं तो। आजकल दुनिया के जो बेस्ट कोडर्स हैं वर्ल्ड के, जो सबसे जीनियस कोडर्स हैं, वो लोग एआई को यूज़ कर रहे हैं कोडिंग करने के लिए। चैट जीपीटी को लोग यूज़ कर रहे हैं कोडिंग करने के लिए। तो यू शुड स्टडी एआई. तो एआई बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। जितना बड़ा सब्जेक्ट एआई है, उतना ही बड़ा सब्जेक्ट प्रत्याहार है।
हम लोग तो बहुत थोड़े में पढ़ के खाली खाली हो जाएंगे, लेकिन ये सबसे लंबा स्टेप है योग का। अगर हमको फिजिकल बॉडी छोड़ करके मॉलिक्यूलर बॉडी में ट्रैवल करना है और इस बॉडी को छोड़ करके एनलाइटेंड होना है, तो this is the this is the step जिसमें सारे योगी सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं to understand and obviously to practice. अभी तक हमने ऑलमोस्ट सौ वीडियोस बना लिए और इन सौ वीडियोस में क्या सीखा है? यम, नियम, आसन, प्राणायाम। और अगर आपने ध्यान दिया हो तो आप रियलाइज करेंगे कि ये चारों मिलकर के प्राणायाम बनाते हैं। What is pranayama? The art of control of prana और इंपल्स। आप आप लोगों ने मेरे साथ ZAD भी पढ़ा है, उसमें पांच यम, पांच नियम, ये है क्या? आप यम करते हैं तो क्या करते हैं? Harmlessness to other, truth to all being. ये इंपल्स को कंट्रोल कर रहे हैं आप। एक कला है। जैसे आप अपने पैरों को कंट्रोल करना जानते हैं तो आप डांसर बन जाते हैं, आप गले को कंट्रोल करना जानते हैं तो सिंगर बन जाते हैं। जो अपने हाथों से मूर्तियां बनाता हो, पेंटिंग करता हो, उसको वो पेंट को और पत्थरों को का आर्ट जानता है। लेकिन जो आदमी बाहर से आने वाले प्राण को रेगुलेट करना जानता है उसको योगी कहते हैं, परम योगी कहते हैं। और वो जिस आर्ट को जानता है उसको art of control of prana कहते हैं। अब थोड़ा सा मैं सिंप्लीफाई करने के लिए बता दूं, हमारे इंपल्स आते कहाँ से हैं? सबसे पहला खाने से। इसलिए जब आप ब्लाइंडली जाकर कुछ भी खाते हैं कहीं पर तो you are doing a blunder. आप शादी में खा रहे हैं, आप गोलगप्पे खा रहे हैं, शराब की बात नहीं कर रहा हूं, वो तो बहुत दूर की बात है, वो तो क्राइम है आपके लिए। That is worse than even killing for a yogi. Even when you are eating outside you have to ask yourself, क्या ये मैं प्राणायाम कर रहा हूं? भोजन में हमारा प्राण आता है, ड्रिंक्स में, आपकी सांस में, आवाज, स्मेल, टच, टेस्ट और साइट के सेंसेशंस में। अब ध्यान रखिएगा आप किस तरीके से आवाज़ सुनते हैं, कौन सी आवाज़ सुनते हैं, कौन सी आवाज़ प्रोड्यूस करते हैं। इसलिए गाली गलौज तो छोड़िए, इवन आपके सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर। आज एक भाई साहब को मैं जानता हूँ, वो अपनी वाइफ से अपनी बात कह नहीं पाए तो नाराज़ होकर चले गए, पार्क में बैठ गए। तो ये कोई प्राणायाम नहीं है, उन्होंने एक योगी की तरह समझ नहीं दिखाई। क्योंकि अगर मैं नाराज़ होकर बाहर बैठ जाता हूं तो मेरी बीवी को क्या बात समझ में आएगी? कुछ समझ में नहीं आएगा। और हमने करेक्टिव मेथड भी पढ़ा है, अभी इसको भी आपको और गहरे से प्रैक्टिस करना होगा।
इसके पहले जो भी चीज़ें आपने अभी तक पढ़ी हैं, अगर उसको सिंसियरली समझते हैं और उसको प्रैक्टिकली अप्लाई करते हैं तो आप क्रिटिकल सर्टेन स्टेज के एज पे, वर्ज पे आ जाएंगे। क्रिटिकल सर्टेन स्टेज बहुत लंबा पीरियड है, उसी को प्रत्याहार भी कहते हैं। लेकिन उन प्रैक्टिसेस से अभी तक जो हमने पढ़ा है ZENOGA में, उसके प्रैक्टिसेस से आप क्रिटिकल सर्टेन स्टेज के एकदम कोने में पहुंचेंगे। जैसे कोई आदमी गाड़ी वाड़ी, ऑटो ऑटो, टैक्सी लेकर के एयरपोर्ट तक पहुंच जाए, उसके बाद एयरपोर्ट से फ्लाइट पकड़ेगा, लेकिन ये जस्ट एंट्री है एयरपोर्ट में। जो एडवांस प्रैक्टिसेस की शुरुआत है उस वहां तक पहुंचने के लिए अब तक जो आपने पढ़ा है वो सब है। पांचवा स्टेप, जब आप वो सब चारों स्टेप्स अच्छे से समझ जाएंगे, प्रैक्टिसेस करना शुरू कर देंगे, तब नेक्स्ट स्टेप है प्रत्याहार। एक नदी की तरह समझिए, चार स्टेप आपको नदी के किनारे पहुंचाएंगे, उसके बाद एक नदी है और उस नदी के बाद उस तरफ दूसरा किनारा, उस तरफ मतलब मॉलिक्यूलर वर्ल्ड, इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड और आत्मन की दुनिया जहां आप जाना चाहते हैं। लेकिन बीच में एक बड़ी सी नदी है और उस पार जब आप पहुंचेंगे तब आपका इंतजार कर रहे हैं मास्टर। लेकिन सबका नहीं वेट कर रहे हैं, सिंसियर डिसाइपल का। सिंसियर का डेफिनेशन मुझसे मत पूछिएगा, आप बहुत सिंसियर हैं to these big companies, Instagrams and Netflixes. आप ही जैसे लोगों के लिए तो बनाया है उन्होंने। यंग जनरेशन को वो लोग चाहते हैं, यंग खून को। ऐसे ही यंग जनरेशन को चाहते हैं masters. But this sincerity is not based on your sensations, sensory organs. आपकी शक्ल सूरत, आपके टेस्ट, आपके फैशन पे डिपेंड नहीं करता। आपकी जेन्युइन खोज टुवर्ड्स स्पिरिचुअल एवोल्यूशन पे डिपेंड करता है। मास्टर वेट कर रहे हैं उस पार। आई होप आप अपने आप को केवल एक दो साल के अंदर में योगी न मानना शुरू कर दें। लंबी यात्रा है ये, कई बार तो कई जनरेशन्स की यात्रा है। और फिर आप पहुंचते हैं नदी के इस किनारे। इस नदी को ही हम पुकारते हैं ZENOGA में नो मैंस लैंड, या तो प्रत्याहार। इसको खुद ही क्रॉस करना होता है, इसलिए नो मैंस लैंड है। गुरु आपको हेल्प करेंगे, बट फिजिकल वर्ल्ड में भी आपको गुरु बहुत हेल्प नहीं कर सकते अगर आप जेन्युइन नहीं हैं, आप सिंसियर नहीं हैं। अभी मैं आपको कुछ प्रैक्टिसेस भी बताऊंगा, एडवांस की प्रैक्टिसेस, लेकिन उन सारे प्रैक्टिसेस में बार बार कहीं एक, एक छोटा सा काला टीका लगा देते हैं। A sincere disciple, a man without sin, जो दोष रहित है उसको ईश्वर के दर्शन होते हैं। ये जबरदस्ती का एक पूंछ लगा रहता है। क्यों? ये कोई ऐसी चीज है जैसे कि आपके पैरों में मोटी सी रस्सी से एक पत्थर बांध दिया गया हो, अब चल नहीं पाएंगे। Sincerity is something that you have to explore in every practice.
अभी इसके पहले हम लोगों ने ZENOGA में हमने अपने ब्रेन के जो आई ई एस एम सेंटर्स हैं उनके आपस के खेल देखे। तीन तो क्वालिटी हमारे अंदर, आई ई एस हिंदी में सत्व, रजस और तमस, यही तीनों क्वालिटीज खेलते हैं। उनके खेल को हमने पढ़ा, उनके खेल को हम अपने अंदर में समझ भी पा रहे हैं। कल जब श्रीश नाराज हुआ था तो बहुत जल्दी निकल आया। एक पैटर्न होता है जब हम नाराज होते हैं, जब हम दुखी होते हैं, जब हम बहुत परेशान होते हैं, और वो पैटर्न को आप समझ जाएंगे अगर आप उनको एज इंटरप्ले ऑफ क्वालिटीज देखेंगे। जैसे आपके इलॉन मस्क टाइप के लोग क्या पत, कैसे देखते हैं पता है? वो कार नहीं देखते, वो रॉकेट नहीं देखते, वो देखते हैं कितना लोहा लगा है, कितना एल्यूमिनियम लगा है। उनके लिए एक कार की कीमत साठ रुपये किलो लोहा है, तो लोहा अगर उसमें सौ किलो लगा है तो उतने लोहे की कीमत है। पाँच हज़ार रुपये का या पचास हज़ार का लोहा लगा है तो पचास हज़ार की कीमत है। बाकी तो दिमाग लगाना है। एक योगी के लिए हड्डी नहीं है, ब्लड नहीं है, थॉट्स नहीं है, खुशी और दुख नहीं है, ये सब क्या है? इंटरप्ले ऑफ आई ई एस, सत्व, रजस और तमस का इंटरप्ले। इंटरप्ले है, इसका मतलब हम उसको चेंज कर सकते हैं। खेल है ना, खेल क्या होता है? हम हारे तो फिर से चालू कर सकते हैं, साफ किया फिर से गेम शुरू, from first. Interplay of qualities of centre. और जब आप अपने mind में करेक्टिव मेथड्स डालोगे, आप देखोगे कि हाँ मेरे अंदर में ड्रिफ्ट हो रहा है और मैं ड्रिफ्ट्स को हटा करके I want to focus, I want to open my section to be, तो आप देखोगे आपके अंदर में पहली बार एक स्ट्रगल फील होगी। उसको ZENOGA में बोलते हैं स्ट्रगल ऑफ एस्पिरेंट। आम आदमी की लाइफ में नहीं होता। आम आदमी बड़ा खुश है, नौकरी वोकरी किया, नहीं भी नौकरी मिली तो गए जहां कहीं से खाना पीना मिला, खाना पीना खाकर आराम से, मोबाइल है तो ठीक है, नहीं तो सो गए। अगर बहुत दुखी है तो कोई एस्केप पकड़ लिया, शराब पी लिया है, कुछ कर लिया, या दुखी हो गया और ब्लेम कर दिया लाइफ को। लेकिन जब आप करेक्टिव मेथड्स अप्लाई करना शुरू करते हो, इस योग की यात्रा पे थोड़ा सा थोड़ा सा भी आगे बढ़ते हो, जीरो पर नहीं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हो, तब आप महसूस करोगे struggles of aspirant. It's a good thing. ये ऐसा है जैसे कि आप ज़मीन पे थे तो आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही थी, जैसे आपने पहाड़ी पे चढ़ना शुरू किया तो सांस फूलती है, इसका मतलब आपने चढ़ना शुरू कर दिया है, आपका स्ट्रगल है। लेकिन अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं, इसका एक और मतलब है कि आपने जो तरीके लगाए हैं, जो मेथड्स फॉलो कर रहे हैं, वो अनमेथॉडिकल है, आप सही तरीके से नहीं चला रहे हैं। ये ऐसा है जैसे कि एक गाड़ी ब्रेक में चल रही है, ब्रेक लगा रखा है, हैंड ब्रेक, और गाड़ी चला रहे हैं, एक्सीलेटर दबा रहे हैं, लेकिन चल नहीं रही, तो आप सही मेथड्स नहीं यूज़ कर रहे हैं। लेकिन जब आप सही मेथड्स लगाएंगे सही तरीके से, तब उसको बोलते हैं री एजुकेशन ऑफ द mind, कि mind को पढ़ा रहा हूँ, री एजुकेट कर रहा हूँ। मैंने इस चीज़ को बाद में रियलाइज़ किया जब मैंने खुद से पढ़ना शुरू किया कि स्टडिंग और learning anything, even the most difficult thing, should not be difficult. वो रॉन्ग मेथड है स्कूल्स का।
स्कूल्स के टीचर बेचारे खुद स्ट्रगल करते हैं, खुद उस सब्जेक्ट को समझ नहीं पाते हैं, तो उनका फोकस होता है बहुत सिलेक्टेड ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स, और उसमें भी बहुत सिलेक्टेड चीज़ें पढ़ाते हैं, एग्ज़ाम ओरिएंटेड चीज़ें पढ़ाते हैं। तो हम लोग पीछे बैक बेंचर की तरह परेशान रहते हैं। ठीक ऐसे ही आप जब इस यात्रा पे चलेंगे, स्पिरिचुअल यात्रा पे, there is not suppose to be lots of struggle. अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं तो तब आपकी लाइफ में इतने स्ट्रगल नहीं होंगे। अभी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आ रही है, इस चीज़ को समझाने से पहले मैं आपको बोलूँगा, इमेजिन करिए जो आज शाम को हुआ वहाँ पार्क में, बल्कि अक्सर होता है, जिस पार्क में हम लोग जाते हैं वहाँ पर डीएम, एसडीएम और जजेस का घर है, और अक्सर किसी जज के घर के बाहर एक पुलिस की गाड़ी खड़ी रहती है, अक्सर शाम को छः बजे सात बजे, उसमें तीन चार पुलिस वाले बैठे रहते हैं। और अक्सर ऐसा भी होता है कि उसमें एक दो मुजरिम बैठे रहते हैं कि हाथ में रस्सी उसी बंधी रहती है या तो हथकड़ी बंधी रहती है। तो मुझे अक्सर ऐसा लगता है कि ये बेचारा जो जो मुजरिम है वो तो परेशान होता ही है रात को सात बजे, साथ ही साथ कौन परेशान हो रहा है? पुलिस वाले भी और जज भी, सबके सब रात को सात बजे जब आदमी काम धाम करके घर आता है, चाय नाश्ता करके परिवार के साथ थोड़ा सा एंजॉय करता है, उस टाइम पर इन लोगों को काम करना पड़ता है। ये ध्यान रखिएगा कहानी। ZENOGA कहती है, मान लीजिए आप आपके घर में कोई प्रोग्राम हो रहा है और उस प्रोग्राम में आप अपने किसी दोस्त को बोलते हैं, यार तू दरवाजे पे खड़ा हो जा, स्पेशली ये चार पांच नाम हैं, इन चार पांच लोगों को घर में घुसना नहीं देना, वो दुश्मन है, वो ख़राब लोग हैं, वो पार्टी ख़राब कर देंगे। तो आपने दोस्त को काम दे दिया, तो जब बाहर खड़ा रहे, ये चार पांच लोगों की फ़ोटो है, ये उनका नाम है, इनको घुसने नहीं देना। और आपका दोस्त बहुत ईमानदारी से उन लोगों को बाहर रख रहा है, लेकिन साथ ही साथ उस आदमी के साथ एक और परेशानी है, आपका दोस्त वो खुद भी बेचारा घर के अंदर नहीं घुस सकता और जो कुछ भी पार्टी शार्टी चल रही है उसको एंजॉय नहीं कर पाएगा। ऐसा ही फ्रेंड है आपका mind, जिनको बाहर रखना है वो कुछ खास टाइप के इम्पल्स हैं, जैसे शराब उनको बाहर रखना है, गाली गलौज बाहर रखना है, यूजलेस चीज़ें बाहर रखना है। तो उसके लिए आप अपने मन का ही तो इस्तेमाल करेंगे। तो आपका mind जो पहले चीज़ों को एंजॉय करने में बिजी रहता था, अब चीज़ों को बाहर रखने में बिजी है। पहले एंगेज करने में, इंडल्ज करने में बिजी था, अब उन सेंसेशंस को हटाने में, भगाने में बिजी है। तो अब अब एक नया बॉन्डेज, पहले तो इंपल्स में इंडल्ज होने का बॉन्डेज था, फंसे हैं, अब उन इंपल्सेस को भगाने का बॉन्डेज है, लेकिन वो भी तो बॉन्डेज ही है, काम तो वो भी है। हर एक आदमी, नहीं आदमी नहीं, सिंसियर आदमी, सिंसियर डिसाइपल को ये कभी ना कभी रियलाइज होता है कि जैसे ही वो अपने mind को शांत करना चाहता है, फोकस करना चाहता है, एकदम कमरे में बिस्तर उस्तर अच्छे से बिछा दिया, अगरबत्ती जला लिया, सॉफ्ट म्यूजिक जला लिया और सफ़ेद रंग का कुर्ता और ऊपर में एक कपड़ा बांध दिया गुरुजी की तरह, और ध्यान करने के लिए बैठा है, और तभी मन के किसी कोने में से ऐसा लगता है जैसे मधुमक्खी का एक छत्ता थॉट्स के रूप में भुन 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 चालू हो गया। उसको बेचारे को लगता भी नहीं कि मैं दिन भर से बैठा हूं, कोई थॉट नहीं आ रहा था, मैं फिल्में देख रहा था, कोई थॉट नहीं आ रहा था, दोस्तों के साथ लड़ाई कर रहा था, कोई थॉट नहीं आ रहा था, लेकिन ये अभी अचानक से थॉट्स कहां से आ गए? और कुछ तो इतने भोले, उनको लगता है हाँ भगवान मेरी देखभाल कर रहा है, ये भगवान ने मुझे टेस्ट लेने के लिए परीक्षा परीक्षा के लिए ऐसा कर रहा है, मेरा टेस्ट हो रहा है, भगवान मेरा टेस्ट ले रहा है। उन बेचारों को एहसास भी नहीं है कोई भगवान भगवान आपको टेस्ट नहीं ले रहा है। ये आपके अंदर के, आपके ही ब्रेन का ई और एस सेंटर का स्ट्रेंथ है, ताकत है। और ये क्यों होता है? क्योंकि आपका आई सेंटर इस पूरी प्रॉब्लम को, योग की प्रॉब्लम को अनमेथॉडिकली, गलत तरीके से अप्रोच करता है। मान लीजिए आप मंत्र पे बहुत विश्वास करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, या किसी गुरुजी का नाम जप करते हैं, या किसी ऐसी फोटो पर आप ध्यान लगाते हैं जो आपको लगता है गुरुजी मुझे बिल्कुल बचा लेंगे, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं होता। आपकी डेली लाइफ की स्ट्रगल्स और आपकी स्पिरिचुअल रास्ते के ब्लॉक्स ख़त्म नहीं होते, क्योंकि आप भूल गए हमारा mind, हमारा सेक्शन वन I E S M, वो ऐसा बना ही नहीं है कि दो थॉट्स पे या किसी भी एक थॉट पे कुछ देर के लिए रुक सके। इसलिए जैसे ही आप वर्ल्डली लाइफ में जाएंगे, आपने अगर कंट्रोल कर रखा है कुछ चीज़ों के लिए, अपने आप को बहुत टाइट कर रखा है कि नहीं करना नहीं करना, जैसे ही उसके कनेक्शन में जाएंगे ढर्र करके घुस जाएंगे। अभी जो सीरीज मैं देख रहा हूँ, मेड नाम है उसका, और उसमें बड़ी नई चीज़ पता चली, हम लोग नहीं जानते। उसमें psychological abuse, even physical abuse और साइकोलॉजिकल अब्यूज़ के बारे में स्टोरी है ये। और वो एक बूढ़ी औरत है जो ऐसे हाउसेस रन करती है जहाँ पर अब्यूज़ होने वाली लड़कियों को शेल्टर दिया जाता है। तो उसमें वो लड़कियाँ आती हैं, दो दिन, चार दिन, दस दिन, महीने पर रहती हैं, दो तीन कमरों के घर होते हैं, फ्लैट्स हैं, उसी में रहती हैं वो लोग, आती हैं, रहती हैं, फिर वापस अपने पतियों के पास चली जाती हैं, उन्हीं लोगों के पास जो अब्यूज़ करते हैं। वो बोलती है कई बार तो दस दस बार वो जाएंगी, अब्यूज़ होकर के फिर वापस आएंगी, साल भर रहेंगी, अब्यूज़ होंगी, फिर वापस आएंगी जब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगी, फिर जाएंगी, फिर वापस आएंगी, फिर जाएंगी, फिर वापस आएंगी। बोलती खुद वो खुद बोलती मेरे को भी पांच बार ऐसा हुआ। इसको ऐसे समझिए कि एक आदमी एक रिलेशनशिप में आ, मतलब पांच बार शादी करता है, फिर डिवोर्स करता है, फिर शादी करता है, फिर डिवोर्स करता है, एक ही आदमी के साथ, तब जाकर छोड़ता है। ये इसलिए बिकॉज वो आदमी अपने आई ई एस एम को नहीं समझता। जब तक हम अपने आई ई एस एम की ताकत को छोटा हल्का समझेंगे, तब तक हम बाहर की प्रॉब्लम्स में फंसते जाएंगे। हम करेंगे कुछ, हमको लगेगा कि वो अच्छी चीज़ है इसलिए मैं घुस रहा हूं, या मैं तो मासूम हूं, मुझे तो पता ही नहीं है इसलिए घुस रहा हूं। लेकिन हर एक्टिविटी शुरुआत होती है आपके आई ई एस एम से। इसलिए कितने भी एडवांस्ड योगी हो जाएं, जैसे ही आपको लग रहा है कि आप परेशान हैं, आप भटक गए हैं, आपकी साधना डिस्टर्ब हो रही है, वापस चले आइए।
इन शुरुआत के सौ वीडियोस के पास आ जाइए, ये आपको हेल्प करेगा यम नियम आसन प्राणायाम को मास्टर करने के लिए। ये बेसिक्स है। इससे कपड़ा गंदा हो जाए तो लाइए, वॉशिंग मशीन में डालिए, धोइए, प्रेस करके पहन लीजिए। ठीक ऐसे ही आपकी साधना गंदी हो जाइए, आ जाइए यम नियम आसन प्राणायाम पे। चाहे सौ बार वापस आना पड़े, बट आइए बेसिक्स पे। जैसे एक तरफ हम WBX में बात करते हैं पैसे को, कि कैसे आप पैसे को समझें, उसको रेगुलेट करें, उसको बढ़ाएं। ठीक ऐसे ही ZENOGA में हम समझते हैं प्राणायाम। ये पूरी दुनिया बनी हुई है प्राण से, उसको कैसे आप रेगुलेट करें। यम नियम आसन प्राणायाम, ये चारों स्टेप्स बेसिकली एक ही स्टेप है, प्राणायाम का ही कंप्लीशन है। प्राणायाम मतलब how to regulate prana, how to become the master of prana. मैं बार बार कहता हूं, कोई आदमी सिंगिंग सीखना चाहता है तो सिंगिंग सीख सकता है, एक्सरसाइज करेगा तो हेल्दी बन सकता है, कोई भी चीज़ सीख सकता है। सिंसियरिटी चाहिए। कोई आदमी सिंसियरली यम नियम आसन प्राणायाम प्रैक्टिस करेगा तो क्रिटिकल सर्टेन स्टेज के वर्ज पे पहुंच जाएगा। जैसे नदी में दो किनारे होते हैं, ऐसे ही जिंदगी के बहाव के, जिंदगी की जो नदी है उसके दो किनारे होते हैं। एक तरफ हम हैं जो कि क्रिटिकल सर्टेन स्टेज के नीचे है, अपनी IESM में फंसे हुए हैं, बार बार लालच आता है, पकड़ता है, फ्रस्ट्रेट करता है, फिर हम छोड़ते हैं। एक तरफ हम हैं और दूसरी तरफ ज़्यादा फ्री स्टेट, एक ऐसी स्टेट जहाँ पर हम सूरज, चांद, ब्रह्मांड की तरह चलते हैं, क्योंकि हमको अपना पर्पस क्लियर होता है। उसमें हमको बहुत सोचना नहीं पड़ता क्या करें। लेकिन इस नदी को क्रॉस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पार से उस पार जाने के लिए। जब आप इस नदी में हैं, नदी के ऊपर चल रहे हैं, तो आप चूज कर सकते हैं नदी के उस पार जब मैं पहुंचूंगा तो किस जगह पर, कौन से स्पॉट पे अपनी नाव लेके जाऊंगा। अगर आप RAMANA की तरह बनना चाहते हैं, रमण महर्षि की तरह बनना चाहते हैं, तो आपको फैक्चुअली नदी को ही क्रॉस करना होगा। बिकॉज आप जब रोज सुबह उठते हैं और भटकते हैं, परेशान होते हैं, अंदर से दुखी होते हैं, कुछ चाहते हैं मिलता नहीं है, कमी महसूस होती है, तो आप नदी में हैं, नदी आपको बहा रही है और आपको इस नदी को क्रॉस करना होगा। हर रोज़ ये जान लीजिए कि मैं नदी में हूँ, मुझे नदी क्रॉस करना होगा। और ये नदी है, नदी क्या होती है? टर्बुलेंस से भरी होती है, लहरों से, डिस्टर्बेंसेस से। एंड अ स्किलफुल बोट्समैन। और नदी क्रॉस करने के लिए क्या चाहिए? एक अच्छी सी नाव चाहिए और एक अच्छा सा नाविक बोट्समैन चाहिए जिसको आता हो नाव नाव चलाने। लेकिन जब हम आम आदमी क्या करता है, जब नदी, ऐसा नहीं कि अपने घर से नाव अपने सर पे लेके चलता है, भाई नदी पे पहुंचेंगे तो नाव सर पे लेके चलो, ऐसा नॉर्मली हम करते नहीं है। आज तक हमने रिवर के बारे में सोचा ही नहीं, इसलिए कभी गुरु के बारे में नहीं सोचा, कभी नाव के बारे में नहीं सोचा, कभी SPIRITUALITY के बारे में नहीं सोचा। ये बोट और बोट्समैन क्या है? किसको मैं बोल रहा हूँ बोट्समैन और बोट? अब आप जान लीजिए आपका काम क्या है, नदी के किनारे तक पहुंचना। आम आदमी के लिए नदी नहीं है, आम आदमी के लिए मौज है।
आपके लिए नदी है। तो अगर आप ZENOGA पढ़ते हैं, समझते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो आप अपने आप को नदी के लिए तैयार कर रहे हैं। दूसरे शब्दों में नदी नदी जो मैं बोल रहा हूं, इसका मतलब है कि आप मास्टर को अपीयर होने के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं कि किसी तरह से मास्टर आपको आए और गाइड करें। अगर आप एक नाव वाले को बोलते हैं भाई मुझे उस पार ले जा, तो उसको आप कुछ पैसे देते हैं कि मुझे वहाँ तक पहुँचा दे, ये तेरी फीस है। और यहाँ पर मास्टर को आप क्या पे करेंगे? आपकी sincere adherence to the practices. जो भी आप पढ़ रहे हैं, जब आप उसको ईमानदारी से प्रैक्टिस करेंगे तो यही मास्टर की फीस है। नदी का उस पार ज़मीन है, वो अलग-अलग लोगों को बिलोंग करती है, लेकिन नदी किसी को बिलोंग नहीं करती। नदी का कोई मालिक नहीं है। ध्यान रखिएगा क्यों मैं नदी बोल रहा हूँ, क्यों मैं उस पार बोल रहा हूँ, क्योंकि एक बार आप उस पार पहुंचते हैं उसके बाद एफर्ट, स्टडी और एक्सपीरियंस जो आपको चाहिए वो अलग है। इस पार जो आपको एफर्ट लगाना है और जिस तरह की स्टडी करना है और जो, जो एक्सपीरियंसेस आप लेंगे वो अलग है। तो फाइनली प्रत्याहार है क्या? क्या है प्रत्याहार? इसको अगर सिंपल इंग्लिश में कहूँ तो है प्रिपरेशन टू कंसंट्रेशन। कंसंट्रेट कर पाने की तैयारी करना। आपका mind डिस्पर्स्ड है, भटका हुआ है, फैला हुआ है, उसको इकट्ठा करने का प्रोसेस। बाहर के ऑब्जेक्ट्स की तरफ जो जा रहा है वहां से रिस्ट्रेन करना, वापस लाना, ये है प्रत्याहार। इसके पीछे एक पर्पस है। जो प्रत्याहार है ये एंड नहीं है, ये मास्टर से मिलने के लिए तैयारी है। जब तक आप वो नहीं करते हैं तब तक आप स्पिरिचुअल मास्टर से नहीं मिल सकते। ये लंबी यात्रा है। इसको ऐसे मान के चले जैसे कि एक तरफ आप छोटे बच्चे हैं जो खिलौने के साथ खेल रहे हैं और एक तरफ आप बहुत सीरियस एडल्ट हैं जो ऑफिस जाता है, कमाता धमाता है। तो ये दुनिया आपके लिए खिलौना है, खेलिए या तैयारी करिए ताकि आप रियल बीइंग के साथ, जो सचमुच के ह्यूमन बीइंग्स हैं, एनलाइटेंड बीइंग्स हैं, उनके साथ कनेक्ट कर सकें। उसके पहले कोई Communication नहीं है, खाली इमेजिनेशन है। इसलिए दोस्तों मैं चाहता हूँ कि इस पूरे प्लैनेट पे, पूरी धरती पे कम से कम एक अरब ज़ेनोगीज होना चाहिए। उसी के लिए मैं आप लोगों में से 500 लोगों को पर्सनली कनेक्ट करके ट्रेन करूंगा ताकि हम मास्टर्स को इस धरती पर इनवाइट कर सकें। ठीक है। नमस्कार।